अंतरिक्ष इंसान को हमेशा से लुभाता रहा है पहले इंसान उसके बारे में सिर्फ कल्पनाएं कर सकता था फिर उसने अंतरिक्ष में पहुंचने की तैयारी शुरू कर दी रूस ने सबसे पहले सेटिलाइट को अंतरिक्ष में भेजने में काम्याबी हासिल की तब से लेकर अब तक कई अंतरिक्ष यान सफलता पूर्वाग छोड़े गए हैं लेकिन फिर भी हम अंतरिक्ष और ब्रह्मान के बारे में ज्यादा जानकारी नहीं जुटा सके हैं लेकि कि बंस सभी ग्रहों पर भीजे जा चुके हैं फिर भी हम अभी तक खाली हांथ हैं लेकिन आने वाले समय में ऐसे कई अंतरिक्ष मिशन हैं जिने वहां भीजा जाना है ऐसे में हो सकता है कि हम अपने Solar System और ब्रह्मान के बारे में ऐसी कई बाते जान सके जिन से हम अभी तक अंजान हैं. तो आए जानते हैं 2030 तक भेजे जाने वाले ऐसे ही कुछ अंतरिक्ष मिशन के बारे में. चान पर जाने वाले मिशन चंद्रयान 2 मिशन इस्रो चंद्रयान 2 चान पर 2018 के सेकेंड हाफ में जाएगा जिसे पूरे तरीके से भारती अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इस्रो ने विक्सित किया है. इस अभियान में एक लूनर और्बिटर, एक रोवर और एक से चलेगा, जो चंद्रमा की सतह से मिट्टी और चट्टानों के साम्पल को इखटा करेगा और उनका रासाइनिक विश्रेशन कर डेटा को लूनर और्बिटर के पास भीचेगा, जो इसे प्रित्वी तक महुचाएगा. इसका हाई रेजलूशन कैमरा लैंडर के स्पेस एजनसी रॉस कोस्मॉस चांद पर अंतरिक्ष यान उतारने लाइक बेस बनाने की संभावनाओं की तलाश कर रही है. 2019 में रोबिटिक यान लूनर ट्वरिफाइग चांद पर भेजा जाएगा. रूस की योचना हाईटिक लूनर बेस बनाने के साथ वहां इंसानो की कॉलनी बनाने और साइंस लैब बनाने की भी है. इसके लिए रूस 2030 तक चांद पर छे अंतरिक्ष यान भेज़ेगा. चाइनाज चेंज फाइव मिशन टु दा मून 2019 में चीन अपने चेंज फाइव मिशन के तहट चंद्रमा के अंदरूनी हिस्सों पर पहली बार अंतरिक्ष यान भेज़ेगा. इस अभियान के तीन चरण होंगे. इसमें और्बिट में घूमना, जमीन पर उतरना और वापस आना शामिल है. चंद्रमा से मिले सेंपल्स का प्रयोगशाला में परिक्षिन होगा और चांद का टोपोग्रैफिक और भोगॉलिक सर्विक्षिन किया जाएगा. चीन अगले पांच साल तक लगातार चंद्रमा पर मिशन भेजनी की तयारी में है. पहले इस मिशन को 2017 में भीजा जाना था लेकिन लॉंच विकल में खरावी आ जाने से इसे डिले कर दिया गया और अब इसे 2019 में भीजा जाना है. सूरज पर जाने वाले मिशन आदिती L1 भारती अंतरिक्ष एजनसी इसरो 2019 से 2020 के बीच आदिती L1 सेटलाइट को लॉंच करेगा जो सूरी के सबसे बहारी भाकी और हवाओं और विकरिन के अधियन में मदद मिलेगी. अभी तक वैज्यानिक सूर्ग के कोरोना का अधियन केवल सूर्ग रहन के समय ही कर पाते हैं, लेकिन आदित L1 की मदद से ये पता लगाया जा सकेगा कि सौर लप्टे धर्ती पर एलेक्ट्रिक और कम्यूनिकेशन न कोरोना का अधियन करेगा पारकर सोलर प्रोब मिशन नासा 6 अगस्त 2018 को सोलर विंड का रहसे जाने के लिए सूलर प्रोब प्लस रोबोटिक यान भेजेगा ये यान सूरिक के काफी निकट पहुचकर सौरे हवाओं के चुम्ब की एक शेत्रों कोरोना के अत्यधिक गर्म ह उने सौर आंधी की तिव्रता का कारण और सूर के नजदी मौजूद धूल भरे प्लाज्मा का अधियन करेगा ये रोपियन अंतरिक्ष एजेंसी भी फरवरी 2019 में सोलर और्बिटर सेटलाइट लॉंच करेगा ये सूरिके ध्रुवेक शेत्रों का अधियन कर सूरिद्वा रोवर को 2020 के जुलाई महीने में मंगल ग्रह पर लैंड कराएगा क्योंकि उस समय प्रित्वी और मंगल दोनों एक दूस्टे के काफी नजदीक होंगे ये रोवर मंगल ग्रह की सतह पर चटानों को खोद कर वहां जिवाडू के बारे में पता लगाएगा उसके बाद अपॉचनिटी और क्यूरोसिटी मंगल पर अक्टिव हैं चीन भी जुलाई या अगस 2020 में अपना चाइनीज मार्स मिशन भीजनी की तयारी में है एक्सो मार्स मंगल पर जीवन की खोज रूसी और यूरोपेन अंतरिक्ष एजन्सी मंगल ग्रह पर जीवन को खोजने और वहां गैसों की मौजूद्गी का पता लगाने के लिए दो चरणों में एक्सो मार्स मिशन को पूरा करेंगी पहले चरण में एक्सो मार्स यान 19 अक्टूबर 2016 को मंगल ग्रह पर पहुँच गया जिसका मुख्यकार मंगल की सथे का फोटो लेना और इसकी हवा का विशलेशन करना है दूसरे चरण में 2020 में एक मार्स रोवर भीजा जाएगा जो पता लगाएगा कि मंगल पर जीवन की संभावनाए है या नहीं जूपिटर प्लानेट पर जाने वाले मिशन यूरोपा पर मिशन यूरोपा क्लिपर नासा 2022 से 2025 में ब्रहस्पति ग्रह यानि जूपिटर के चान यूरोपा पर यूरोपा क्लिपर मिशन भीजेगा इसका मकसद यूरोपा की बर्फ की सतय के भीतर क्या है इसका पता लगाना है वग्यानिकों का मानना है कि इसकी सतय के नीचे समुद्र है यूरोपा पर जाने वाला यान अपनी परमाणों शक्ती से गर्मी पैदा कर बर्फ को पिगला कर तब तक धस्ता जाएगा जब तक वे समुद्र में प्रवेश न कर ले या फिर ये साबित कर दे कि वहाँ समुद्र नहीं है जूपिटर आईसी मून्स एक्स्प्लोरर जूपिटर जूपिटर आईसी मून्स एक्स्प्लोरर यानी जूपिटर यान भेजेगा जो वहाँ 2030 में पहुंचेगा 2030 में ये जूपिटर के तीनों चान यूरोपा, गैनिमेज और कैलिस्टो की ओर्बिट में इंटर कर पता लगाएगा कि वहाँ जीवन है या नहीं इस यान में हाई रिजूलेशन कैमरा, स्पेक्ट्रोमीटर और बर्फ को काफी अंदर तक छेदने में सक्षम रडार लगे होंगे शनी पर जाने वाले मिशन शनी के चान टाइटन पर मिशन टाइटन सैटन सिस्टम मिशन नासा और यूरोपिय अंतरिक्ष एजिंसी मिलकर 2020 में शनी ग्रह और उसके चान टाइटन और इंसेलेडस का अधियन करने के लिए टाइटन एंड सैटन सिस्टम मिशन के तहत एक अंतरिक्ष यान भीजेंगे ये यान दोहजार उनतिस में शनी ग्रह की कक्षा में पहुँचकर इसका अधियन करेगा ये दो साल तक शनी का चकर लगाकर जानकारियां जटाएगा इसके बाद दो महीने तक टाइटन की हवाओं के नमूनों की जाच करेगा और 20 महीने तक शनी के चान टाइटन का चकर लगाएगा साथ ही एक होट एर बलून टाइटन के बादलों में छोड़ा जाएगा और एक लैंडर को शनी ग्रह पर मौजूद मीथेन के समुद्र में उतार कर डेटा इखटा करेगा टाइटन और्बिटर इन आकडों को प्रत्वी पर भीजेगा बुद्र ग्रह पर जाने वाले मिशन बैपी कोलंबो जापानी अंतरिक्ष एजनसी और यूरोपे अंतरिक्ष एजनसी मिलकर औक्टूबर 2018 में बुद्र ग्रह यानी मर्कुरी के लिए बैपी कोलंबो मिशन की शुरुवात करेंगे इसमें दो सेटलाइट मर्कुरी प्लैनेटरी ऑर्बिटर और मर्कुरी मैगनेटोस्फेरिक ऑर्बिटर एक साथ लांच किये जाएंगे इस मिशन में बुद्र ग्रह की उत्पत्ती चुम्ब की एक शेत्रे इसकी आंतरिक सनचना और सते का अधियन किया जाएगा दोनों सेटलाइट 2025 में मर्क्यूरी प्लैनेट की ओर्बिट में प्रवेश करेंगे शुक्र ग्रह पर जाने वाले मिशन वेनेरा डी रूस की अंतरिक्ष एजनसी और अमेरिकी अंतरिक्ष एजनसी नासा के साथ मिलकर वेनेरा डी नामक एक नई परियोजना पर बात कर रहा है इस परियोजना में डी का मतलब है दीर्ख कालीन इस परियोजना के अनुसार एक ऐसा अंतरिक्ष यान बनाया जाएगा जो शुक्र ग्रह पर उतरने के बाद उसकी सते पर कुछ दिनों तक काम कर सकेगा इस मिशन के लिए 2026 की योजना बनाई गई है साथ ही भारत भी वियंस प्लानेट पर अंतरिक्षियान भेजने की प्लानिंग कर रहा है दोस्तों ये वो मिशन है जिन पर अभी काम चल रहा है और बहुत जल्द ही इन्हें अंतरिक्ष में लांच किया जाएगा मतलब ये कि दुनिया भर के देश जिन्हें अंतरिक्ष में महारत हासिल है वो दूसरे प्लानेट या मून्स पर दुनिया बसा कर ही दम लेंगे खैर ये तो देखने वाली बात होगी कि हमें दूसरे प्लानेट पर रहने का मौका मिलेका या नहीं लेकिन कुछ भी कहें रास्ता बहुत ही कठिन है दोस्तों आपको क्या लगता है? इतने सारे missions जो भीजे जा रहे हैं क्या वो दुनिया में तहलका मचा देंगे अपनी राए comment box में जरूर दें अगर आपको इवीडियो अच्छा लगा हो तो इसे like और share करें